हेलो फ्रेंड्स, मैं सुष्मिता राणा आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel Target for IQ में। आप हमारी वीडियोस की पीडीएफ फाइल के लिए हमारा Telegram group Target for IQ join कर सकते हैं। दोस्तों, वर्षों की कड़ी मेहनत के बाद अंतरिक्ष की दुनिया में भारत एक के बाद एक शानदार उपलब्धियाँ छू रहा है। साइकिल से शुरू हुआ अंतरिक्ष का सफ़र आज नए नए कीर्तिमान गढ़ रहा है और आज हम नज़र डालेंगे इसरो के दो बहुत ही इम्पॉर्टेंट मिशंस पे, जो कि हैं चंद्रयान टू मिशन और मिशन गगनयान। तो आइए चंद्रयान टू मिशन के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। Chandrayaan two mission Satish Dhawan space station Sriharikota से 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया। यह launch G S L V M K three M one vehicle से किया गया। जी एस एल वी का फुल फॉर्म होता है geosynchronous satellite launch vehicle. Main aim Chandrayaan two का था कि वो मून की सरफेस पे जो लूनर वाटर प्रेजेंट है उसकी लोकेशन और अबंडेंस को ट्रेस कर सके। ये मून के साउथ पोलर रीजन को भी एक्सप्लोर करने वाला था। इस मिशन के तीन मेन कंपोनेंट्स थे, ऑर्बिटर, लैंडर एंड रोवर। यहाँ पे आप ऑर्बिटर, लैंडर, रोवर और G S L V M K three की पिक्चर्स देख सकते हैं। ऑर्बिटर मून सरफेस से 100 किलोमीटर अवे ऑर्बिट करने वाला था और लैंडर और रोवर मून के सरफेस पे सॉफ्ट लैंडिंग करने वाले थे। लैंडर, जिसका कि नाम विक्रम है, वो मून की सरफेस पे स्टेशनरी रह करके मून के एटमॉस्फेयर को स्टडी करने वाला था और वहाँ पे जो सिस्मिक एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनके भी होने के रीजंस फाइंड आउट करने वाला था। रोवर अपने आप को लैंडर से डिटैच करके एक सिक्स व्हील सोलर व्हीकल में कन्वर्ट हो जाता और वो स्लोली मून के सरफेस पे क्रॉल करके ऑब्जर्वेशंस करता और इम्पॉर्टेंट डेटा कलेक्ट करता। उसके बाद इस मिशन का इम्पोर्टेंस और बेनिफिट जान लेते हैं। सबसे मेन इम्पोर्टेंस इस मिशन का ये था कि ये मून के सोल, साउथ पोलर रीजन को एक्सप्लोर करने वाला था, जो कि साइंटिस्ट ऐसा बोल रहे थे कि नॉर्थ पोल का जो रीजन है उसकी शेडो जब साउथ पोल पे पड़ती है तो काफ़ी सारा एरिया साउथ पोल का एक्सप्लोर नहीं किया गया है और वहाँ पे वाटर के प्रेजेंट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो मेन इम्पोर्टेंस जो इस मिशन का था वो ये था। ऐसा करने वाला India fourth nation in the world बनने वाला था जो कि मून को रीच कर पाया।
उसके बाद इससे साइंटिस्ट और सिटीजन्स दोनों का मोराल बूस्टअप होता और यूथ को भी मोटिवेशन मिलती कि वो अपने अंदर साइंटिफिक टेम्परामेंट डेवलप कर सकें और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काम कर सकें। इसरो ने इनिशियली एक स्टार्टअप कंपनी टीम इंडस के साथ कोलैबोरेशन किया था, बट वो मटीरियलाइज नहीं हो पाया। तो इस मिशन की वजह से इंडियन स्टार्टअप इंडस्ट्री को भी काफ़ी बूस्ट मिलता। चंद्रयान-2 मिशन के लिए दो विमेंस ने प्रोजेक्ट और मिशन डायरेक्टर की तरह काम किया, जो कि थी रिधु सॉरी रितु करिधाल एंड एम वनीता। ये सिंबल ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट की तरह पूरी कंट्री के सामने आई और इन्होंने एक आइकन बन के, विमेन आइकन बन के पूरी कंट्री को प्राउड कराया। उसके बाद हम गगनयान के बारे में जान लेते हैं। गगनयान प्रोग्राम एक इंडिजिनस मिशन है जो कि इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को बाय 2022 स्पेस में ले जाएगा। इंडिजिनस इसलिए क्योंकि जो भी इक्विपमेंट्स और टेक्नोलॉजीज यूज़ होंगी इस मिशन में वो इंडिया में ही बनाई जाएँगी। ऐसा करने वाला इंडिया कंट्री सॉरी वर्ल्ड का फोर्थ नेशन बन जाएगा जो कि एक human space flight mission launch करने वाला है। ये mission Indian human space flight programme के तहत लॉन्च किया जाएगा। इस मिशन के बारे में और जानकारी ले लेते हैं। इसरो ने इसके लिए कुछ क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज डेवलप की हैं, जैसे कि re entry mission capability, crew escape system, crew module configuration, thermal protection system और भी बहुत सारी टेक्नोलॉजीज जो कि इस प्रोग्राम में बहुत ज़्यादा काम आने वाली हैं। ऐसा करने वाला इंडिया फोर्थ नेशन होगा after USA, Russia and China. GSLV M K three को लॉन्च व्हीकल की तरह लॉन्च व्हीकल की तरह यूज़ किया जाएगा, जो कि नेसेसरी पेलोड कैपेबिलिटी रखता है इस मिशन के लिए। मैंड मिशन भेजने से पहले दो अनमैंड गगनयान मिशन भी भेजे जाएँगे और इस एम से हम तीन क्रू मेंबर्स को पाँच से सात दिन के लिए स्पेस में भेजेंगे और जो स्पेसक्राफ्ट इसमें यूज़ होगा वो लो अर्थ ऑर्बिट में प्लेस किया जाएगा। जो स्पेस सूट्स होंगे उनकी ये एबिलिटी होगी कि वो एक ऑक्सीजन सिलेंडर होल्ड कर सकें, जिससे कि एस्ट्रोनॉट 60 मिनट्स तक स्पेस में ब्रीथ कर सकता है। ये कैप्सूल जो है वो अर्थ के अराउंड रोटेट होगी और एस्ट्रोनॉट्स सनराइज और सनसेट विटनेस कर पाएँगे। जो तीन एस्ट्रोनॉट्स इसमें प्रेजेंट होंगे वो इंडिया को स्पेस से एवरी 24 आवर्स देख पाएँगे और ये माइक्रोग्रेविटी पे एक्सपेरिमेंट्स भी कंडक्ट करेंगे। ये कैप्सूल अपने रिटर्न में थर्टी सिक्स आवर्स लेगी और ये अरेबियन सी में on the coast of Gujarat land कराई जाएगी। इसरो इस मिशन के लिए एक फ्रेंच एजेंसी सी एन ई एस से भी असिस्टेंस ले रहा है। उसके बाद इस मिशन के ऑब्जेक्टिव्स देख लेते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी लेवल का इन्हांसमेंट होगा इससे कंट्री में। ये एक ऐसा नेशनल प्रोजेक्ट है जिसमें बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स, एकेडमिशिया और इंडस्ट्री इन्वॉल्व होगी। इससे इंडस्ट्रियल ग्रोथ को भी बूस्टअप मिलेगा। यूथ को इंस्पायर करने के लिए बहुत ही अच्छा मिशन है और इससे टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट होगा और इंटरनेशनल कोलैबोरेशन भी इम्प्रूव होगा। अब कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं चंद्रयान-2 मिशन और गगनयान पे। सबसे पहला एमसीक्यू है कि चंद्रयान-2 is the first space mission to conduct a soft landing on the moon's dash polar region. चंद्रयान-2 पहला स्पेस मिशन है जिसने कि मून के कौन से पोलर रीजन में एक सॉफ्ट लैंडिंग कंडक्ट की है। आपके ऑप्शंस हैं ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ या साउथ। इसका correct answer please comment section में कमेंट कीजिए। इसका करेक्ट आंसर है आपका D south. According to ISRO जो लूनर साउथ पोल है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि एक लार्जर सेक्शन है इस सरफेस पे जो कि नॉर्थ पोल की शेडो में रहता है, इसलिए यहाँ पे प्रेजेंस ऑफ वाटर हो सकता है, ऐसा साइंटिस्ट का मानना है। उसके बाद हम अपने सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं कि who is the project director of चंद्रयान-2। तो आपके ऑप्शंस हैं A Muthiah Vanitha, B Nisha Subramaniam, C Kirti Kumari या डी गंगा परंधमन। तो आप ऑप्शंस, सॉरी करेक्ट आंसर जो है वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। आपका करेक्ट आंसर है ए मुथैया वनीथा। जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, दो विमेंस ने प्रोजेक्ट डायरेक्टर और मिशन डायरेक्टर की तरह काम किया। प्रोजेक्ट डायरेक्टर थी एम वनीथा और रितु करिधाल थी मिशन डायरेक्टर। इन दोनों विमेंस का आपको नाम याद रखना है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा कि चंद्रयान-2 will attempt to land in the high plain between two lunar craters. चंद्रयान-2 attempt करने वाला था दो लूनर क्रेटर्स के बीच में लैंडिंग करना। तो पहला लूनर क्रेटर है आपका मैंजिनस सी और दूसरे का आपको नाम बताना है। इसका आंसर मैंने प्रोवाइड नहीं किया है, तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे। इसके ऑप्शंस हैं आपके पास Simplicius N, Celsius A, Clavius F या फिर हमबोल्ट। उसके बाद आते हैं हम अपने चौथे क्वेश्चन पे। The चंद्रयान-2 module can boast of at least 3 unique features. चंद्रयान-2 module में 3 यूनिक फीचर्स थे। सबसे पहला था the most powerful launch vehicle to date, दूसरा था होली इंडिजिनस रोवर और तीसरा आपको बताना है कि तीसरा कौन सा यूनिक फीचर था उसमें। तो आपके ऑप्शंस हैं first commercial moon mission, बी ऑप्शन है आपका algorithm wholly developed by India scientific community. Third option है आपका first mission to use moon ice as fuel, या डी है नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर भी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, the गगनयान mission unveiled in the country on Independence Day aims to. गगनयान mission जो कि इंडिपेंडेंस डे के दिन अनाउंस किया गया है उसका एम क्या है? तो सबसे पहला ऑप्शन है आपके पास to send a manned mission to space for the first time, B to send communication satellites to the International Space Station, C to send satellites to Mars to study its atmosphere, या फिर D to build its own international space station in the outer space. तो इसका आंसर भी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। इसका आंसर आई होप आप सभी को पता होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. Please like the video, share the video with your friends and subscribe to the channel. See you in.